मुकमत्री ने 45,000 वर्ग फीट में फैले भारती स्टेट बैंक के भवन का विदिवत उडगाटन किया जो दो फलोर में है और दोनों फलोर पर पर परशासनी कारियाले के अतिरिक 5-6 कारियाले हैं जिसके नींतरणा धीन गोरकपूर आयोबस्ती मंडल में इस्तित कुल 275 शा कर विदिवत उलोकन किया इस उसर पर मुकमत्री ने परशासनी भवन FBI के लोकारपड उसर पर अपनी शुपकामनाय बधाई देते हुए कहा कि शासन द्वारा संचालित जन का लियानकारी शासे के योजनाओं के शत प्रतिशा सफलता में बैंक का भरपूर सयोग रहता है और ये बैंक देश के सबसे बड़े बैंकों में गिना जाता है उब भोकताओं के हितों को ध्यान में रखकर समय बद धंक से इस कार को पूर किया गया है ये बैंक न केवल बैंकिंग छेतर में बलकि समाजिक परतिवदताओं में भी अपनी अग्रड़ी भूमिका का निर् 24 माह में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का कार पूरा होगा लोगों को स्वच पेजल उपरप्त कराने के लिए स्वच पेजल योजना के तहर संत्रिप्ट किया जाएगा क्योंकि अशुद पेजल बीमारी को जन देती है स्वच पेजल योजना से इंसलाइटीस आर्सेनि की कारवाई की जा रही है और विकास की रफ्तार निरंत्रण आगे बढ़ रही है किया बया जान्त जेवा स्ण भायां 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 तर्था पायासे तांतारिक्चको से लुट। रुमा सथां सोलागरिपाः विस्वं आतिघरा निरी ख्रतासाताना कुल देमना गटईब्धाः सब्सक्रावल प्रशाशनिक भावन के लिजा बार्थी इस्टेट बैकिन प्रसासनिक भावन के अगार्वाम एकादिकरम में हमारे बीच इस अच्शी मुख्यमंत्री परपड़ पर संपन हो रहा है हमारे आधाणी मुख्यमंत्री परंपोचे योगे आधिकनाथ बैमाराच इकीत प्रज्वी है आधरी आधरा हमारे इस दिल्याभाई पर दल्दॉघ्च कमानों मुझारा निता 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 किस्थी देश कि जार्ट कि अमां 치ति नप जार्ट। रुकारल्च कि लेता निता हुआं कि अम। इस क्वान स Celsius, मुझार्ट क कहार्ट। कर दोस्राफे मैं बनाले फ्रक््रावा ज़से बैर सकते हुद्धीοι यह सम्टने जास्टार शबरी आस्टार करी दरकेशD और कुछ ऐसे जो इतिहास के रचना करते हैं हम सब एपनी महरार जी इनोंने अपनी सकारत्वत सोच आधरडी से दर्विश कुमार जी उपस्तित है जिनके कुशल नडित्व में हमारा प्राइंक नित नई उचायां हासिल कर लहा है हम दे अब मैं अनुद करता हूँ अधरडी अध्यश्मोजे से कि हमारे परंपोचे योगी जी महराज का पुस्पुच देकर स्वाद़ करें अधर स्चिमती सरोनी नरान जी से अनुद करूँगा कि इसमित चिन देकर उनका स्वादत और सम्मान करें श्री स्री योगी आधियत्यरत जी महराज तेवर्ण उपस्तित्थ सभी भर्थय श्टेटवेंग के अधिकारी एंड करमचारी तों मैं समझता हूँ कि भार्तिया स्टेट बैक के थियास में और गुरणपुर की और गुरणपुर की उसमें हमेशा से सबत प्रयास करता है दोसुचेदर शाख़ाएं हैं इस आंश्टिक कारिया लेके अंतरगर्द और करीब 50 लाख कस्टूमर्स बार्तिया स्टेट बैक सरुप करता है 30 प्रतिशत के लवह बनब पार्तिया स्टेट बैक का मार्केट शेयर है जो कि मैं समझता हूँ कि किसी भी आंस्टिक कारियर ले के लिए बड़े गर्द के बाते कि इतना बड़ा मार्केट शेर हों करें हैं जो आम जंदा के लिए स्कीम्स चंती हैं आपकी सरकार की भारत सरकार की उसमें भी पूरा योगदान भागी स्ट्रीट बैंक करें जैसे डारिक बेनिफिट ट्रांसफर है सबसे बड़ा जो डारिक बेनिफिट ट्रांसफर है वो हम लोग एंडिल करें लेटेस्ट टेक्नोलोजी स्ट्रीट बैंक के पास आज बिल लेए बिली सारी शाखाओं को पुरा ये एक निर्देश है कि मानदारी से और जो एक स्वच एक बहुत बड़ा उसमें परिवर्तन और बदलाव आज उपाए और स्वच्थता अभियान के बन फिजिकल नहीं है लेकिन घरमचारियों के हम लोगों के खुद के हर लेविल पे एक आच्रण स्वच्छों विचार स्वच्छों वोग एक कारिकरम जो है एक बड़े इस् कि आपका समय बहुत अल्ब समय अविल अभिल है और बात बिजी शेडियूल है तो मैं उन्हें भारतिय स्क्रेट मेंके समस्त परिवार और रखनों मंडल और गोलव पुराचली कारियर ले की तरफ से विशेश रूप से आपका अभार वेक्त करता हूं कि आपने हमारे लि आपके श्री रजवीश कुमार जी से विशेश भारतिय स्टेट बैंक के आंचली कालेले की मुख्या पसासनिक भॉण की अधान कारेक्र में पस्कित भारतिय स्टेट बैंक के शेयर्मेन समाने विश्निश कुमार थी मुख्या मापरबंदक मती शलूनी नायन जी भारतिय स्टेट बैंक के सभी वरेष्ट अधिकारिगंड और आज के सवारो में पस्कित सभी महलभाव मैं भारतिय स्टेट बैंक करिवार को मुख्या प्रसासनिक भौन के लोकारपण के उसर बर फिर दैसे बताई देता हूं अपनी शुक काम नहीं देता हूं साथी गोरकपूर अंचल से चुड़े वे ओन पचास लाग दोसो सतब्तर साखाओं में पचास लाग से थि इस परिवार के सबस्य की रूप में भारतिय स्टेट बैंक के सेवाई लेने वाले परिवांचल वास्यों को भी मैं हिर्दे से बढ़ाई देता हूं मैंने बहार से इस पहुन को देखा है और अंदर से भी एक बहुत भव्यभून बहारतिय स्टेट बैंक ने गोरकपूर को दिया है जो कि गोरकपूर मेरी क्रम भूमी भी है इसलिए मैं इस्टेट बैंक परिवार को इस्टेट बैंक के अंध्य अक्सर से रजनिश कुमार जी को मुख्य महाप्रवंतर सुसरी स्लोनी नारणे जी को और उन सभी अधिकारियों को कि इरदे से साधुबा देता हूं कि जुनों ने यहां के वो भुगताओं के इतनों को ध्यान में रख करके इसलिए कारे को एक समयबत धन से पूरा किया है जाता हूं कि उत्तर प्रदेश में कुछ हो और अच्छा है कि हम लोग पूरा सजयोग करने को तयार है उनके इतना कहने भर से हमारी टीम का बहुत उत्सा बढ़ा था और अब तक का उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा इंवेज़तर समीट करने में हम लोगों को 21-22 प्रवरी 2018 को सपत्ता प्रदवी थी एक भावनात्मक लगाओ देश के सबसे बड़े राज्यकी प्रदी उनके मन में रहा है स्वाइब रूप से उत्तर प्रदेश उनकी जनम भूमीव है तो इस वरूप में एक भावनात्मक विस्ता उत्तर प्रदेश के साथ जुड़ना है यह प्रतेइक उत्तर प्रदेश वासी को भी अविभूत करता है भारति स्टेट बैंक देश के सबसे बड़े बैंकों में इसकी गिंती है न केवल बैंकिंग जहत्र में अपितो अपने समाजिक प्रतिवतताओं के लिए भी भारति स्टेट बैंक ने समय समय पर अपनी प्रभावी भूमिका का निर्वान किया है आज के समय में हम सब जानते हैं कि विगत साड़ी चार वर्षों के दोरान देश के सशी प्रधानमंत्री से नरेंदर मोदीची के निक्तितों में ऐसे अनिक फैसले लिए गये तो देश के हित में मैं तो कोन थे और उन थेसलों को सब्वता फुर्वर लागू करने में चायवाह इस देश के अंदर बिमत्री करण के दौर रहा पोचर ने पुरे देश के अंदर काला धन के खलाब एक वहद अभियान नोडबंदी के मात्यम से ब्रारों गवा था इस्टेट बैंक के सभी अधिकारी और करमचारियों ने जिस पर्दिवत्ता के साथ समय के बंधन से न बंद करके इस पुरी योजना को सभलता पुरवग लाबू करने के रहा है और इसमर्णी अंदा इसी प्रकार से पुरे देश के अंदर वन नेशन वन टैक्स के रोप में जी एस्टी को सभलता पुरवग लाबू करने और एक आम ब्यापारी जो अपनी मेहनत से एक पूजी एकट्र तो करता है लेकिन बस ब्यापारी को टैक्स भरने के लिए दस टेवल में जाना परता है उसको भी राहत मिले और साथी एक सामाने को भोगता भी किसी भी प्रकार के सोशन से मुक्त रहे जी एस्टी को सभलता परोग लागू करने डीवीटी के माध्यन से इस देश में रश्टाचार पर प्रभावी प्रहार करने कि जो महिम प्रधानमंत्री जे ने प्रारम्ब की देश के पित्रिय समस्थाओं कि इसमें बहुत बड़ी फूमिका है और उसर अभ्यान को क्योंकि हम सहज अन्मान लगा सकते हैं कि एक समय था जब देश के ही एक प्रधानमंत्री को कहना पड़ा था कि हम एक रुप्या लेजते हैं एक नीचे तस पैसा लेता है लेकिन दीविटी ने यह परिवर्टन करके दिखाया है कि आज हमारे प्रधानमंत्री इस बात को दावे के साथ कह सकते हैं कि एक रुप्या घ्रेजूंगत हो एक रुप्या उस गरीब तक पहुंशेगा जिसके लोग देजा जागा है असर आम जन के जीवन में कैसे हो सकता है हम लोगों ने इसको बहुत अच्छे डंग से देखा है समझा है केंदर सरकार ने राधने प्रधानमंत्री जीने बहुत सारी ऐसी योजनाई को सित की जो एक आम नागरिक के जीवन में को साहली ला सकता है चाहिवा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को सभवता पुर्वक इस देश के अंदर लागू करने का रहा हो लगभग 14 करोड से थी कि युवाओं ने इसका लाभ लिया है प्रधानमंत्री जंधन योजना वो योजना थी जिसके माध्यम से एक गरीब को हम डिवीटी का लाभ दे सकते हैं और सासन की किसी भी योजना के साथ जोड सकते हैं ऐसे 36 करोड से अधिक परिवारों के बैंक में खाते कुड़वाना प्रधानमंत्री स्टैंड अप योजना या प्रधानमंत्री स्टार्ट अप योजना हो या दिश्टर इंडिया की योजना प्रधानमंत्री जिवन जोती योजना हो या प्रधानमंत्री जिवन सुरखसा भीमा योजना ये ऐसी अनेक योजनाई थी जिन योजनाओं ने एक आम नागरिक के चेहरे बर फुसाल इनाने में बहुत बड़ी फुमिका का निरुआन किया और सौभाई कुरुप से बैंकों की फुमिका उन योजनाओं को उन लोगों तक पहुँचाने में विददवर्स हम लोगों ने प्रदेश के अंदर किसानों के लगोर सिमान तक किसानों के एक लाग रुटे तक कि कर्जबाद किये थे एक चनाओजी थी हम सब के सामने लेकिन पखनी कॉप्यों करते थे प्रभावी धंसे से लागो करने का कारिया हम लोगों ने प्रदेश के अंदर किया इसमें भी हम लोगों ने स्टेट डेविल की जो बैंकर्स कमीटी थी उसके साथ हम लोग बैठे थे उनका एक सकारात्मक सयोग इस्तिसामें प्राप्त हुआ था और इसका पैड़नाम था कि हम लोग इसको लागो करने में सफन हुई तो स्वाभावी गुरुप से तगने का उप्यों करते थे आज जिस पेजी के साथ बित्य स्वावेशन के स्छेत्र में वेहतर कारियर बैंकों ने किया है स्वाभावी गुरुप से भारते स्टेट बैंक सबसे बड़ा बैंक होने के नाते इन सभी योजनाओं को प्रभावी डंस से लागो करने में अग्रणी राह है में वारते स्टेट बैंक के अध्यक्सिस रज़िश कुमार्ची को और उनकी परी टीम को इन सभी योजनाओं को सफ़ता प्रभाव लागो करने में दे गए योग्टान के रिखल्दे से सादुबाद देचा हूँ और आपकुस्रास करेंगे कि आने वाले समय में बहुत सारे अन्य कारिक्रम आने जा रहे हैं और सब जान जाए हैं कि किसानों के इतकी लिए अभी हादी में प्रधानमंत्री जी ने एक योजना लागो की है जिसमें लगो और स्रीमांत्र किसान को प्रतिवर्स छे हजार रुटे सिदे उसके बैंक एकाउंटमेंट देने की दिवस्ता और उस कारिक्रम का सुभारंबर 24 फरबरे को गोरगपुर से ही प्रधानमंत्री जी करने जा रहे हैं एक लिक करके बारा किलोड किसानों के खाते में पैसा जाएगा पहली किस्ट का पैसा जाएगा तो 24 फर्वरी को अकारिक्रम गोरकपुर से ही प्रणमंद्री जिसको आगे वढ़ाएंगे उत्तर्वदेश विकास की जिस प्रक्रिया के साथ आगे वढ़ा है मैं बार बार इस बात को कहता रहा हूं कि उत्तर्वदेश अपार संभावना वाला प्रदेश है जब प्रक्रिते और प्रमात्मा की इतनी किरपा उत्तर्वदेश पर है फिर उत्तर्वदेश का नागरी की पन्द कैसे रह सकता है हम लोगों ने इस प्रहद योजना को लिया है इसका आधार सिरादी तुभानमंत्री जी 15 फरवरी को रखेंगे साथे इसके बाद बिंद छेतर को फुर्वय उत्तर प्रदेश के इन से प्लाइटीज और अन्य विशानु जनी प्विवारियों से प्रभावी छेतर और सनिक और फ्लोराइड से प्रभावी छेतरों को भी हम लोगों ने बेजल के अपनी युजना में लिया है प्रदेश के अंदर व्यापक संभावनाएं है हम लोगों ने इताय किया है कि पस्चिने उत्तर प्रदेश को प्रदेश की राजधानी और प्रयाग्रास से जोड़ने के लिए भी एक तकबग 600 किलोमेटर का एक्सप्रेस कंगा एक्सप्रेस वे हम बनाने की प्रक्रिया को आगे वढ़ा रहे हैं हमने सर्वे का अदिस द्यास के अलाइंटमेंट कैसे तैर होना है इसके बारे में एक सर्वे हमारा चलता है हम लोग अगले जो प्रदेश का सप्लिमेंटरी वजट आएगा उसमें इसके धंदासी की विवस्ता करेंगे और फिर उसके बाद हम बित्नी संस्ताव से याख्रा करेंगे कि जो भी लोग इसमें रुची लेना चाहेंगे बहुत अच्छी विवस्ता अच्छे डंग से चलेंगे कनेक्टिविटी के पार सम्माना उत्तर प्रदेश के अंदर है जिस समय वारी सरकार आई थे उसमें प्रदेश के अंदर केवल तीन एयर्पोर्ट फंक्शन में है और नौ इयर्पोर्ट पर वर्तमान में कारेचला है हम जेवर में एक निया इयर्पोर्ट, इंटर्देशन लीड ले बनानी जा रहे है जो देश का सबसे बड़ा इयर्पोर्ट होगा इस पर हमारा क्ला시 है तेसे प्रकार अयोद्या में भी हम एक नियर्पोर्ट को देखर के आ रहे हैं मैं देख रहा था कल मैं गुरगपुर एरपोर्ट में था मेरे सामने ही दो फ्लाइट दिल्ली से आई थी दोनों बोईंग थे एक सो असी सीटर और फुल थे मैं पूछ रहाते एक पैसेंजर से मैंने कितना किराया लगता है दिल्ली से इस समय उसने वताया कि तीन हजार रुपे मैं से आठ वर्स पहले दिल्ली से गोरफ को राया था तीस हजार रुपे में टिकट लिया था और आठ वर्स के वाद जब ह किसी रूट पर यात्रा कर रहे हैं तो तीन हजार रुपे में हमें जिकट मिला है यह है कैसे हम समय के साथ लोगों को सुविधा का लाब दे सकते हैं उनके जिवन अस्तर को उठा सकते हैं आदुडान यूजना के अंदर चल रही यह सुगधाएं आम जन को और उनके समय को बचत करने के साथ उनको इस प्रकाथी बेहतर सुधाएं भी उपलत करा रही हैं अब यह अगले महिने से गोरफ़ को मूबई से जोडने गोरफ़ को हैदराबाद से जोडने गोरफ़ को कलकता से जोडने यह जिस गोरफ़ से एक फ्लाइट थी आज दिल्ली के लिए तीन है और बैंगलोर के लिए एक है और अगले मेहने के अंदर गोरफ़ से चार नई फ्लाइट शुरू होने जा रही है ऐसी अलग अलग छेटों से हैं यह तोई छेटा है जिनके मात्यम से हम लोग देख सकते हैं कि विकास कि सरफतार से आगे बढ़ रहा है प्रधान मंत्री जी की फ्लैक्सिक स्कीम को भी हम लोगा ने बहुत प्रभाइट लग से यूपी में लागों किया लोग सोचते होंगे बहुत पार कि क्या संभाव है डेड़ वर्स में प्रदेश के अंदर बीस लाग गरीबों को आवास उप्डब दख्राएगा है जिसमें 11 लाग से अध 200 रुपे उन्हें हमने मनवेगा की मजदूरी के बराबर एक रटम भी उनको उप्लब्द कराई है सहरी चेतर में 8,666,000 की संख्या है जिने हम लोगों ने थाई लाग रुपे प्रति परिवार के राज से उप्लब्द कराई है प्रदेश के अंदर सौच भारत मिसन के अं एक करोड से दिख परिवारों को सौभा के उचनावे निसुल को बिदुद के कनेक्शन उप्लब्द करवाए गए वरतमान में हम रासनकार उप्लब्द करा रहे हैं तीन करोड 55 लाग परिवारों को कि रासंकार अंदोदय पात्र ग्रहस्ति के हैं जिसमें प्रते एक परिवार को दो रुपे किलो चामल और तीन रुपे किलो की उमों मिलेगा प्रहत पैमाने पर ये कार है अजिश्मान भारत में अभी वर्तमान में भारत सरकार की योष्णा में इन करोड 18 लाग परिवार एनी 6 करोड लोगों को हम 5 लाग की स्वास्ते बीमा की कवर उपलब देकरा रहे हैं 55 लाग लोग ऐसे थे जो चूटे चूट चूट पन लाग लोग ऐसे थे जो इससे चूटे वे थे हम लोगों ने उत्तरग्रदेश के बजट में उनके लिए भी धंदासी का प्रावधान दिया है कि हम उत्तरग्रदेश के अंदर इस योष्णा को पचे वे लोगों को उत्तरग्रदेश सरकार अपने राज्जे के बजट से इन्हें एरासी उपलब्द कराएगे शुद्धा उपलब्द कराएगे तुरी जंग के छेतर में भी आज आप प्रियाग्राज देख रहे हूंगे प्रियाग्राज में कल तक पंदरा करोड से ठीक सरदावों ने अभी कल मुख्या असनान एक और है पसंद पंचमी का ये साही असनान भी है और मेरा मान है कि काफी बड़ा अजजन कल वहाँ पर होगा इसके बाद फिर दो असनान मागी पूरी मागा और सिवरातरी के और होगे यानि रिकॉर्ड तोड़ने वाले सारे आंकड़े अपने आप में उससे एक सज्जन कह रहे थे कि आंकड़े आप कैसे दे रहे हैं मैंने कभी हम डिजिटल मैपिंग भी करा रहे हैं और सांखी की आंकड़े भी हमारे वहाँ प्रोप्लम तो हो रहे हैं आप जाकर कि वहां से आंकड़े दीचे लिश्टर मेली में जाकर कि देखिए यांकड़े आप कुमही से प्राप्त हो जाएंगे और जब सुरू में कि पूछा कि आखिर कूंब में कितने लोग आएंगे तो मैंने कहा 12 से 15 करोड़ कहा 15 करोड़ भाद बड़ी संख्या नहीं है और 15 करोड़ आधा कूंब ही अभी पूरा हुआ है कि 15 करोड़ की एक बड़ी सब्धानों की संख्याव तक कूंब में आ चुई है प्रेटन के पार संभाव में आप अयुद्या में दिपोस्टों के करेकरम के साथ देखेंगे अयुद्या में एक भी धरंसाला एक भी होटल होटल वहांपे कम है लेकिन होटल दस लोगों में नेपस्ताववे हैं अयुद्या में होटल बनाने के लिए ऐसे ही वारानासी मे क्वारानासी में किसी भी बर और त्यवार के समय कहीं आपको जगए नहीं मिलेगी यानि बढ़ती भी उत्तर्वदेश के अंदर प्रेटन की ये बार संभावनाओं को तलासने के लिए भी आगे बढ़ने के लिए उत्तर्वदेश को ली तरह तैयार है और मुझे लगता है कि भारते स्टेट बैंक जैसे संस्थाओं की बड़ी कुमिका हो सकते उत्तर्वदेश को आगे बढ़ने के लिए और उन संभावनाओं को जभानिक धरातन को रोतारने के लिए जिसकी लंबे समय से प्रितिक साथी मैं एक बार को ना भारते स्टेट बैंक के अध्यक्सर रजणिश कुमार जी को मुझे लांपर बंदर और अन्यसभी अरिकारियों को पुरे स्टेट बैंक परिवार को इस मुझे पसासनी को बढ़न की लोकारबन का उसर पर इरदे से बढ़ाई देता हूँ प्रत्रभदेस सरकार आपकी सेवाँ को पुरी तरह लेने के लिए नकियों पुरी तटयार है वितों समय समय पर उतर्भदेस सरकार भी को आप लोगों के साथ मिलकर के सभयां का हिस्सा बने कि आप सब की प्रटी मेरी सुथ कामनाएं धन्यवाद जितने भी आप जट्रत में इकाते करें, आपने पेले कारें कि मैं तो आपना पक संबंद्य अविकुपी के साथ, तो पांगे स्टेटमें तो रविशार के बढ़े के उसी में. प्राइब स्टेट ङृत्पल काई जसे थे ट्रह झाया हैdefense कि मैं खानि यॉ किताते झाल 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 झाल